नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. उत्तर प्रदेश प्रतापगढ़ जिले से समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव और उनके सहयोगी गनर राम सिंह पर गैंगस्टर की कार्रवाई हो गई है, जिसके चलते अब सपा जिलाध्यक्ष छविनाथ यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं। आपको बता दें कि दोनों को पुलिस ने एक दलित महिला की जमीन पर अवैध रूप से कब्जा करने के मामले में धमकाने और पीटने के आरोप में 12 सितंबर को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। डीएम डॉक्टर रूपेश कुमार के आदेश पर अब सपा जिलाध्यक्ष छविनाथ यादव के ऊपर कार्रवाई की गई है। पुलिस के मुताबिक सपा जिलाध्यक्ष छविनाथ यादव मनिकपुर थाने का हिस्ट्री शीटर भी है। छविनाथ यादव पर दो दर्जन से अधिक मामले भी दर्ज हैं, जिसके चलते अब उनके ऊपर गैंगस्टर की कार्रवाई की गई है। आपको बता दें कि पूरा मामला मनिकपुर थाना क्षेत्र के बुलाकीपुर गांव का है, जहां पर सपा जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव की दबंगई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। सपा जिला अध्यक्ष पर अपने गुर्गों के साथ राइफल लेकर दलित की जमीन पर कब्जा करने का आरोप लगा है। आपको बता दें कि उसमें कहा गया है कि इतना ही नहीं, जमीन कब्जा के विरोध करने पर दो दलित को पीटने और जान से मारने की धमकी भी दी गई है। आपको बता दें कि गायत्री ने आरोप लगाया है कि 10 सितंबर को समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव और उनके निजी गनर राम सिंह यादव और कुछ अज्ञात लोग आए और अभद्रता से वह मारपीट करने लगे, जिसमें दो लोगों को गंभीर चोट भी आई है, जिसके चलते अब समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष छविनाथ यादव की मुश्किल बढ़ गई है और अब उनके ऊपर गैंगस्टर के तहत कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि सपा जिला अध्यक्ष का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद से उनकी मुश्किलें अब बढ़ गई हैं। वह जेल में बंद हैं और उनके ऊपर अब गैंगस्टर की कार्रवाई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।